बकसर के रगुनादपूर में हैं इस वक्त और नॉर्थ इस्ट एक्सप्रेस यही पर हाथ से का सिकार हुई बदाया जा रहा है कि 5-6 डिब्बे उसके पट्री से उतर गए हैं और कई लोग घायल हो गए हैं यहाँ पर बचाव दल जो है बड़ी तत्परता के साथ कार्य कर है और जो नौर्थ इस्ट एक्सप्रेस ती जो आनंद विहार से कामाख्या जंक्सन जाती थी वो नौ बचकर 35 मिनट पर बकसर के रगुनादपूर पर रगुनादपूर जंक्सन पर जो है यही हाथ से का सिकार हो गए देख सकते हैं पीछे जो है यह ट्रेन के ही डिब्ब को प्रारंब करते हैं इस्थिति यह है कि सुबा के साड़े तीन चार बज रहे है और पूरी तरीके से रेस्क्यू करने का काम जो है वो किया जा रहा है बड़ी तत्परता के साथ यह देख सकते हैं यह वही उत्रे हुए डिब्बे हैं जो नौर्थ इस्ट नौर्थ खुली थी और कामख्या जंक्सन जा रही थी रहे है देख सकते हैं यह इधर और इधर और इधर भी कुष डिब्बे हैं यहां पर पूरी तरीके से प्रसासन के लोग चुस्तों दूस्तों मुस्तायत खड़े हैं पूरा च्छेत्र च्षाउणी में तब्दील ओ चुका ज तो लोग घायल थे उनको निकाल कर एंबूलेंस के माध्यम से आसपास के इलाकों में पीम सिया जिसके बाद एमस जैसे अस्पताल में उनको एड्मिट कराया गया है बाकी जो है राहत बचाओ का कार यहां पर जोर सोर से चल रहा है इधर आप देख सकते हैं यह ट्रेने आए कितने डिब्बे जो है वो पट्री से उत्रे हुए है अलाकि यहां पर जैसे ही यहां पर खड़े होकर बचाओ दल में सहयोग कर रहे हैं इधर यह ट्रेन का एक डिब्बा है उधर है और इसके बाद शाय से हमको जहां तक प्रथम द्रिस्या अर्मान जहां मैं लगा पा र अनुमानिती स्पीड जो है गाड़ी की लगबाग 120 किलोमीटर प्रति घंटा बताई जा रही है और पांच छे डिब्बे जो उत्रे हैं उसी में से डिब्बों का यह पहला जो है परिद्रिस से आप देख सकते हैं यह यह डिब्बा है इसके बाद और पास आई यह सुबा के तीन बज रहे हैं और जैसे ही घटना हुई है तब से ही बचाओ कार यह बड़ी तत्परता के साथ बड़ी तेजी से चल रहा है यह देख सकते हैं यह से एसी क्लास का जो है एसी क्लास है और यह पूरी तरीके से पूरी तरीके से यह डिब्बा जो है छतिग्रस्त हो गय है जो लोग बैठेते जो लोग यात्रा कर रहेते वो नहीं सोचे थे कि साइस से इतना बड़ा हासा हो जाएगा लेकिन यह हासा हुआ है और इसके दिखें आई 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 पास में आई ये देखें प्लेट फॉर्म की एक बार स्थिती दिखाएए जो है गाड़ी की स्पीड जो है जहां तक अभी तक प्रथम द्रिस्या खबरों के माने सुत्रों के माये तो 120 किलोमेटर प्रतिगंटा की रफ्तार से ट्रेन जा रही थी और इसी लाइन पर जा रही थी और जैसे ही हासा होता है धलाम से आवाज आते हैं सबकी नीन खूल जाती है और पैसें है तो स्लीपर क्लास होगा इसके बाद भी जो है यह बोगी भी उत्री है और जो मैंने सुरू में पहले आपको वीडियो दिखाया था वह बोगी सबसे ज़्यादा जटिक रस्त हुई है अब आप देख लिए सुरुआ से हम गिनते हैं लगबग 5-6 डिब्बे जो है वह प पूरी तरीके से आगे का मूह उधर था जो है पूरब की तरफ तो देखिए नौर्थ इस्ट एक्सप्रेस का जो डिब्बा था वह कैसे पट्री से डिरेल हुआ है अब यह पट्री पर ट्रेन खड़ी हुई है तो यह कम छती ग्रस्त हुई है दूसरी तरफ जब आप सबसे जादा इसके पीछे लगे जो कोचे से उनको च्छती पहुंची है और यही कारण है कि यहां पर बड़ी तेजी से राहत और बचाओ का कार्य जो है वो किया जा रहे है रगनातपूर पर रगनातपूरी स्टेशन पर जो है यह गाड़ी रुकती नहीं ती इसलिए ग धारित गती से आगे तैसीमा को तैकर रही थी और इसी बीच में यहासे का सिकार हो जाती है हादसा इतना भयावा होता है कि साथ से आटट डिबबा जो है वो पट्री से उतर जाते हैं और अभी जो है जान जाने के भी इसमें संक्राइब कि इतना बड़ा आधसा तह analytics एसा यह कितना भायावा यह हादसा था कि प्लेटफॉर्म को फार्टी हुई यह ट्रेन जो है आगे निकली और आपस में बोगियों के टकराने से कई बोगी जो है वो डिरेल हो गई मदला भी जब इस्पीड इतनी तेज थी कि यह ट्रेने जो है एक डिबबा एक डिबबे से टकराया तो यह जो डिबबा था वो आपस में इधर से उदर हुआ और आपस में टकराने से भी जो है यह ट्रेन जा रही थी यह डिरेल कैसे हुई कैसे घटना घटित हुई यह तमाम सीजे जो है अभी जानकारी में नहीं है कि किस तरीके से यह कारे किया मतलब दूर घटना कैसे हुई और यह देख सकते हैं यह इसी प्लेट फॉर्म पर जो है यह ट्रेन जा रही थी इस स्पीड से यह जूते पड़े हुए हैं बच्चे बुड़े महिलाएं पुरुष नोयुवक नोजमान तमाम लोग इसमें यात्रा कर रहे थे जब वह आनंद बिहार से बैठे होंगे तो उनको यह नहीं पता था कि आगे चलकर यह ट्रेन जो है वह हादसे का सिकार हो जाएगी लेकिन किसी कारण बस यह ह पीछे की तरफ बढ़ेंगे तो फिर स्लीपर क्लास इसके बाद जो डिब्बे गिरे हुए हैं वह एसी कोचस के हैं देखे उदर एसी कोच्छ है और इसके पीछे जो और डिब्बे हैं वह ज्यादा च्छतिग्रफ्त हुए हैं अकॉर्डिंग तो मतलब आगे के जो डिब चthem desapare 35 इस्थिती एही है कि जो है यह्ज्य है चोटा मोटा हासा नहीं बलकि यह भयावा हासा और बड़ा हासा है एक ट्रेन का साथ से आठ डिब्बा पप्ट्री से उतर जाना यह चोटा मोटा हासा हम इसको नहीं कह सकते हैं और पूरी तरीके से एक दो डिब्वे जो हम उ सभरे दरना करें से हमला है बाति नुन तो किसे भी तरफकु हैं फ्रकार से और इंको छोड़े तो यह पूरतेया जो है अपने वील्स के ऊपर अपने चक्के के ऊपर अपने पहिये के ऊपर खड़े लेकिन जब हम पीछे चलेंगे और आपको हम पीछे उत्रे हुए गाड़ी के चक्के या फिर डिब्बे दिखाएंगे तो उससे आप अनमान लगाएगे कि यह हादसा जो है बड़ा को यह नहीं पता था कि इसके अंदर जो है बड़ा हासा आने वाले एक रगुनातपुरी स्टेशन के पास हो जाएगा यह देख सकते हैं इधर यह यह डिब्बा है इसके पीछे भी एक इसी कोच है यह डिरेल हुआ इसके बाद यह डिरेल हुआ और इसके पीछे जो दो को यह खड़ी हुई है लेकिन जो पीछे की दोनों भोगी थी जो पीछे के दो डिब्बे थे वह डिरेल तो हुए है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है उसका देखने का भी साई यह है कि वह पलट गए है और पलटने के बाद यात्रियों की क्या स्थिती हुई होगी कितना अपने वील्स के उपर अपने पहिये के ऊपर खड़े हैं लेकिन जो पीछे के दो बोगियां है यह पूर्टया जो है डिरेल तो हुई है लेकिन पलट भी गई है पलटने के मतलब कि एकदम घुमाव ले ली है और इधर उसे उधर चितिर भीतिर हो गई है इसका मतलब कि हासा जो है वो गंभीर था बड़ा था नौ बचकर 35 मिनट पर नौर्ट इश्ट एक्सपरस का हासा होता है तमाम लोग यहां पर पहुचते हैं अबडा तबडी का माहोल होता है इसके बाद NDRF, HDRF जो है इसके बाद पूलिस के जवान यहां पर तमाम थाना के जिलादकारी तमाम लोग पहुचते हैं राहत बचाओ का कार अभी चल रहा है जो पैसेंजर उस ट्रेन में यात्रा कर रहे थे उनको उनके गंतब बितक कैसे बेजा जा यह तमाम चीजे निर्धारित की गई है दानापूर से एक पैसेंजर ट्रेन आती उसके माध्यम सुन को बेजा जा यह हाथसा सूचने कभी से है क्यों होता है कैसे होता है यह तमाम सवाल है और यह सवालों का जबाब तभी मिलेगा जब इस पर बकाईदा टीम बैठेगी और जाच होगी देश का यह इस साल का सबसे बड़ा रेल हाथसा मतलब पहला बाला सो रेल हाथसा और इसके बाद य हार का बक्सर का ये बड़ा हास्वा सुचने कब इसा है बहुत-बहुत धन्वाज जहन मित्रों